हलो गाइज तो कैसे हैं आप लो आपका स्वाधित करता हूं स्पोर्ट शार्ट पर मेरा नाम है राज नाम तो स्नायवा तो आज हम बात करेंगे जो के लिए जो कि मेरे इसाब से ये ठीक ठाक चोईस है ऐसे दे के लिए कि शुरूआथ करता है या चीसे जिए इसे बनीश बोलो के लिए बैट चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं कि सब्सक्राइब बात करते हैं बैट की बैट है जो कि है कश्मीर विलो इसके उपर आप ग्रेंड देख सकते हैं जोगी कति अनकीवन ग्रेंड है है हलागी ग्रेंड है कुछ एक तो फिंच पान्च शेल साथ आव दो तेरा तेरा चोगार है हलागी क्लीर नहीं है पर फिल भी ग्रेंड से अब इस बैट में पीग प्क तो चाहिए वाथ बात है बैट हमें काफी नाइस फिल करता है यानि इस बैट को माने में कोई ज़्यादा जो और नहीं है आप जो भी कहा सकते हैं दूसरी बाद बैट के एच लेखते हैं जो कि है सम्तिंग अबाउट 33-35 mm अला कि यह बैट वह एक कश्मीर विलो है फिर भी बैस्ट वाई है ऐसे लेख लिए जो जातर स्टंपर या फिर टैनिस बोला से गिरता है और हैंडल जो है वह है थ्रीपीश हैंडल और ग्रिप की कॉईटी भी कफी अच्छी फिल लिंग आ रही है ग्रिप को पकड़ने में बहुत अच्छा बैट है जो की और फिर हम बात करते हैं बैट की शेप की जो बैक प्रोफाइल है वह कुछ इस तरह की है अधोड़ी यहां पर मिडल में है मिडल में पंहुड़ा स्ट भी तरह है जो की इंडियन कंडिशन के ङरनके स्वीट बॉर दूसरी वाद हम इसके Test करते हैं इसकी पिं कौरिटी की तो सबसे पहले की Test करने के लिए हम देंगे एक सिंफैटिक बोल जो के जाएतर रूज़ करते हैं बैट को नोक करने के लिए तो उसको टॉस करें करेंगे जो कि आप देख चुके हैं अब इसके आदत को अच्छी नहीं है पर प्रिपिक कापी वीडियो बैटा है इस बोल की बिंग तो बराबर सी है अब नेस्ट बोल को चेक करते हैं वो है स्टंपर बोल अब नेस्ट बोल को चेक करते हैं जो कि है एक स्टंपर की बोल अब स्टंपर की बोल से इसका उचाल काफी जादा अच्छा है इस बैट में अच्छी बिंग दे रहे हैं स्टंपर की बोल में अनि एक टैनिस्ट्र प्लेंट लिए बहुत सहीफ बैट है अब हम देखते हैं शेम चीज हमारे इस वीडियो बैट में इस बैट का विद्धे लादर लादर ले सकते हैं तो अब हम रिव्यू करेंगे इस बैट का विद्धे लादर बॉल लेट स्टार्ट इस प्रीटी मच नाइस रहार बहुत है अची बिंग दे रहे है लादर की बॉल पर भी है ऐसा लगी नहीं लगी कि एक कश्मीर विड़ो है अलांकि एक बार चाइक कर लेते हैं इसकत हैं नहीं इंग्लिष विलो की बार अलग है पर फिर भी इंग्लिष विलो से कुछ खास कम नहीं है यह बैट वी यह इंग्लिष विलो के सब्सक्राइब करते हैं तो बात करते हैं यह बैट किन के लिए और क्या इसे प्रचेश करना चाहिए या पिर नहीं करना चाहिए तो बताता हूं पहली बाद तो यह बैट का जो प्राइस है वो है इसके 33-35 mm एज है तो वह बड़ी सब्सक्राइब करते हैं और दूसरी बात करते हैं इस बैट के पीकप की पीकप चो है वह बैस लगा मेरे इंगली शुलो से भी बैस लगा क्योंकि यह पीकप करने वह इतना मतलब ऐक तो पहली बात कश्मीर विलो मैंने कोई देखा ही नह लेकिता है कि शब कुछ एगदम बराबर है अंति यंग गिछांट करते की बरापर है मेरे बैट Let me the price ते बहुत ही सही मेरे सबसे आपlier Requ rearxture लेना चाहिए अगर आपके ठाथे यह आप आप या अपने टैनिस टूर्णमेंट या टैनिस बोल से कोई गेम खेलने के लिए अगर आप खेलना चाहते हैं इससे कोई बड़े लेवल पर स्टेट लेवल या फिर डिस्टिक लेवल पर आपके लिए बड़िया बैट नहीं होगा क्योंकि लेदर की बोल से इतना प्रफेक्ट लोगा चला नहीं था तब जाजतर बैट्समेंट कश्मीर विलो से भी खेलते थे अलागि अगर आप इंग्लिश विलो लेंगे तो और विडिया हो जाएंगे पर अगर आप पैसे नहीं है तो आप एक कश्मीर विलो भी चुन सकते हैं अलागि अगर आप स्टेट लेवल यूज किया एसे जोस इसका मैं गिवेवे करने वाला हूँ कब करूँगा जैसे हम 500 सब्सक्राइबर पार करते हैं मैं इस बैटा गिवेवे करूँगा और ये बैट ऐसे तीन बैट और मगा के रखे हैं वो सब को बाटूँगा तो अगर आपने अब तक सब्सक्राइब न करने में सिर्फ आदा सेगिंड लगता तो अगर आपके वेस्ट भी हो जाते हैं तो इसने मेरे खonna लुक्सान नहीं होने वाला हमेरे दो सब्सक्राइब करो और अब बहुत बहु होच को और सब्सब्स केज मोटे हैं तो आपकी मम्मी और क्योंकि यह हलका है तो आपकी मम्मी आतों में जोर भी नहीं आएगा और हमसे कपड़े दो सकती है तो यह एक बेस्ट वाया है प्लीज इसे पर्चेस करें अगर आप चाहते हैं तो